आज की रेसिपी बहुत ही डिफरेंट और एकदम यूनिक होने वाली है, क्योंकि आज हम बना रहे हैं bhutte ka kees और वो भी बिना भुट्टे से। ऐसा तरीका शायद ही आपने पहले कभी देखा होगा। बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आप एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिए इसे। मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं इंदौरी स्टाइल में खिला खिला bhutte ka kees. इसके पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर से कीजिए।
तो अब ये जो bhutte ka kees है हम बिना भुट्टे से बना रहे हैं, यानी बिना कॉर्न से, क्योंकि इस समय भुट्टे का सीज़न तो है नहीं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप makai ka daliya, मार्केट में इजीली मिल रहा है। तो इसे हम डाल देते हैं किसी बाउल में। तो अगर आपके पास घर पर मकई रखी हो तो आप मार्केट में पिसवा कर उसका दलिया भी बनवा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए पानी डाल के हम इसे अच्छे से धो लेते हैं, लगभग दो से तीन बार धोएंगे, क्योंकि पीसते समय कई बार इसके ऊपर जो छिलके रह जाते हैं ना वो अलग हो जाएंगे। ये देखिए वो जो ऊपर तैर रहे हैं ना, बस इसे निकाल देते हैं। मैंने यहाँ पर दो से तीन बार इसे अच्छे से धो लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी, लगभग एक से डेढ़ कप पानी डाल देंगे और इसे रात भर के लिए भिगोने के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो आप चाहें तो छः से सात घंटे के लिए भी इसे भिगो सकते हैं, लेकिन अगर आप ओवरनाइट इसे छोड़ेंगे ना तो बहुत अच्छे से ये फूल के तैयार हो जाएगा। यहाँ पर देखिए इसे रात भर के लिए मैंने पानी में भिगो के रखा हुआ था, अभी थोड़ा सा फूल चुका है। तो फ्रेंड्स अगर आप जल्दी में हो और इतना टाइम नहीं है तो आप इसे चार से पाँच घंटे के लिए भी भिगो के रख सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको यहाँ पर थोड़े से गर्म पानी का यूज़ करना पड़ेगा। गर्म पानी में आप इसे भिगो के रख दीजिए तो चार से पाँच घंटे में भी अच्छे से फूल के तैयार हो जाएगा। तो अब हम इसे डाल देते हैं प्रेशर कुकर में। इसमें से मैंने सारा पानी अलग कर लिया है। तो फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिए। indore के सराफा बाज़ार का फेमस bhutte ka kees जो बारह महीने मिलता है, वहीं से मैंने ये पूछकर ये रेसिपी बनाई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दूध। अभी मैंने यहाँ पर एक कप दूध डाला है और इसी के साथ हम डाल देते हैं एक से डेढ़ कप पानी। तो इसे पकाने के लिए आप दूध का यूज़ ज़रूर से कीजिए, इससे ये होगा कि इसका जो स्वाद है ना बिल्कुल फ्रेश मकई के दाने जैसा ही लगेगा। तो कुकर को मैंने बंद कर दिया है और अब हम इसकी सात से आठ सीटी लगा लेंगे। तो चलिए प्रेशर भी ख़त्म हो चुका है, अब देख लेते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे दलिया बहुत ही बढ़िया से यहाँ पर पक चुका है। तो फ्रेंड्स कुकर में आप सीटी इतनी लगाइए जब तक जो दलिया है ना अच्छे से पक नहीं जाता। तो अगर आपको कच्चा लगता है तो आप थोड़ा सा दूध और पानी डाल के इसे एक बार फिर से अच्छे से पका लीजिए। लगभग आप इसकी सात से आठ सीटी ज़रूर से लीजिए, तभी ये बढ़िया से पक पाएगा। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया से नरम हो चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। तो लग रहा है ना बिल्कुल भुट्टे को जैसे हमने कद्दूकस किया है, यानी जो दूध वाले दाने होते हैं ना, बस वैसा ही ये पक के तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच नमक, एक चम्मच मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। तो इस समय हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, इसे बढ़िया से हम मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये दोनों चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो चुकी है। तो चलिए गैस चालू करके गैस पे हम कढ़ाई रख देते हैं।
और इस कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच भरकर तेल। आप चाहे तो यहाँ पर ये जो bhutte ka kees है घी में भी बना सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बढ़िया से आता है। इसी के साथ मैं इसमें डाल देती हूँ आधा चम्मच राई। राई के तड़कने पे मैं यहाँ पर तीन से चार लौंग डाल रही हूँ और इसी के साथ दो से तीन हरी मिर्च ले लेते हैं बारीक कटी हुई। और अब हम इसमें डाल देंगे करी पत्ते। तो चलाते हुए इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके शहर की कौन सी डिश फेमस है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइए, जैसे इंदौर का bhutte ka kees फेमस है। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ कटे हुए काजू। काजू मैंने यहाँ पर चार से पाँच पाँच लिए हैं, इसके मैंने पीस कर लिए हैं। आपके ऊपर ही अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो इसे हटा भी सकते हैं। तो ये देखिए काजू भी बढ़िया से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये पका हुआ दलिया। इसके साथ आधी चम्मच हम यहाँ पर हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं। अब इन सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो अभी ये जो bhutte ka kees है तैयार नहीं हुआ है, अभी हमें इसमें और भी चीज़ें डालनी है, तो पूरी वीडियो आप देखिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अभी हमें यहाँ पर इसे और भी पकाना होगा। तो पकने के लिए हम यहाँ पर पानी यूज़ करेंगे लगभग आधा कप। और पानी डाल के हम इसे फिर से कवर कर देंगे और कवर कर कर हम इसे लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे। आप चाहें तो पानी की जगह इस समय भी दूध का यूज़ कर सकते हो। तो लो फ्लेम कर देंगे और इसे कवर कर देंगे और बीच बीच में हम हिलाते रहेंगे, कहीं ये नीचे तले में चिपक नहीं जाए। तो एक बार बीच में कवर हटा के हम इसे अच्छे से हिला देंगे। वैसे मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज़ किया है तो इसमें चिपकने का चांसेस बहुत ही कम होता है, लेकिन अगर आपके पास ये कढ़ाई नहीं है तो आप कोई भी भारी तले वाली कढ़ाई ले लीजिए, क्योंकि जो भुट्टा होता है ना नीचे तले में चिपकता ही है। तो यहाँ तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच भुना हुआ बेसन। मैंने यहाँ पर भुना हुआ बेसन लिया है इसलिए मैं इस समय डाल रही हूँ, लेकिन अगर आप कच्चे बेसन का यूज़ करते हो तो कढ़ाई में दलिया डालने से पहले आप तेल में बेसन को कुछ देर के लिए भून लीजिए, इससे बेसन का कच्चापन बिल्कुल अलग हो जाएगा। लेकिन कच्चा बेसन हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, या तो आप तेल में इसे भून के डालिए या फिर आप चाहें तो इस समय भी बेसन को भून कर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे बढ़िया से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे फिर से अच्छे से पकने देंगे। तो मैं इसे फिर से कवर कर देती हूँ और कवर करके एक से दो मिनट के लिए हम इसे इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि जो बेसन है ना ये भी दलिए के साथ बढ़िया से भून जाए। तो अगर आपका दलिया पका हुआ होगा तो इसे बनाने में आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो जब भी आपके पास समय हो तो आप दलिया में सीटी लगा के रख लीजिए और फिर आपको इसे बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। दस मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा और आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व कीजिए क्योंकि ये खाने में गर्मा गर्म ही बढ़िया से लगता है। तो अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी का यूज़ भी आप ज़रूर से कीजिए। यहाँ पर मैं दो से तीन छोटी चम्मच चीनी का यूज़ कर रही हूँ, लेकिन अगर आपको मिठास कम लगे तो थोड़ी सी चीनी आप यहाँ पर और डाल दीजिए, क्योंकि हम इसे दलिए से बना रहे हैं ना तो इसमें थोड़ा सा मिठास लाना तो ज़रूरी है। चीनी भी मैंने बढ़िया से मिक्स कर दी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। और अगर आप चाहें तो इस समय कद्दूकस किया हुआ नारियल भी डाल सकते हैं, उससे भी इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया से आता है। तो इसे भी मैंने बढ़िया से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। पूरा एक नींबू आप इसमें डालिए, इससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा।
तो आप घर पर bhutte ka kees कब बना रहे हो मुझे ज़रूर से बताइए। तो नींबू डाल के भी इसे बढ़िया से हम मिक्स कर लेते हैं। अब हमारे bhutte ka kees बनकर बिल्कुल तैयार हैं। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताइए और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी।